हेलो एवरीवन, प्यारी फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज है दिन दुल्हन आने का, मतलब आज शादी के तीसरे दिन है और दुल्हन आने वाली है। तो मॉर्निंग का टाइम है, ये देखिए उनके स्वागत के लिए ऐसे साड़ी को बिछा दिए थे लोग और यहाँ साइड साइड पे ऐसा डेकोरेट के कुछ कुछ अच्छा लग रहा था देख के। तो सुबह सुबह जब मैं बाहर निकली ना, गाड़ी आ गई थी, सुबह से ही आ गई थी, लेकिन हम आने को चले गए थे और दुल्हन को अंदर किया गया और बाकी जो भी रस्में होती है ना उस टाइम का कुछ भी शूट नहीं कर पाई क्योंकि मैं नहाने को गई थी। क्योंकि देख जान रहे हैं ना आप, शादी के टाइम में जल्दी जल्दी नहा लो तो ही ठीक है, बहुत सारे काम होते हैं, बहुत सारे चीज़ें होती हैं। तो वो दोपहर में चौथे आए थे इनके घर वाले, मतलब दुल्हन के घर वाले। तो ऐसे आते हैं, बहुत सारी लेडीज़ आती हैं, जेंट्स आते हैं, जैसे बाराती गए होते हैं ना वैसे ही ये लोग आते हैं चौथे, मतलब जिस दिन दुल्हन आती है, जिस दिन बेटी को विदाई करते हैं उसी दिन बेटी के घर पे जाके ऐसा करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर का माहौल मुझे बहुत अच्छा लगा था, बहुत ही मज़ा आया था यहाँ पे। ऐसे होते हैं ना जैसे बाराती में जेंट्स ऐसा समधन भेंट होते हैं, वैसे ही लेडीज़ यहाँ पे समधन भेंट होते हैं और एक दूसरे को ऐसे हग करते हैं, माला पहनाते हैं। ये लोग कॉमेडी फन के लिए ऐसा माला बनाए थे, चिक्की का, बैगन, आलू कुछ कुछ डाल के, ताकि हंसे लोग, ऐसा इसलिए बनाए थे और कुछ नहीं। दोनों को पानी पिलाते हैं, मिठाई खिलाते हैं, एक दूसरे को स्वागत करते हैं। और क्योंकि देखो ऐसा है ना, मैं अपने से बता रही हूँ फ्रेंड्स, मुझे कुछ किसी ने बताया नहीं है और ना ही मुझे कंफर्म पता है, लेकिन मुझे जो लगा मैं वो आप सबको शेयर कर रही हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि ये रस्म इसलिए होती है क्योंकि अब लड़का लड़की दोनों एक हो रहे हैं, फैमिली को भी एक होना चाहिए और दोनों में मतलब बराबर है, दोनों में बराबरी हो गई है, ऐसा मानना है शायद। क्योंकि देखो ना, दोनों एक दूसरे को टीका लगाएंगे, दोनों एक दूसरे को हक करेंगे, एक चीज़ें देंगे, साड़ी एक दूसरे को शेयर करते हैं, जैसे गुलाल लगाते हैं, मिठाई खिलाते हैं, हक करते हैं, पानी पिलाते हैं और दोनों ही दोनों का पाँव छूते हैं, तो है ना वैसे ही मतलब <laughs> इसलिए मैंने बोला। और हम इतने तो बड़े हो ही गए हैं भाई कि कुछ भी चीज़ को देख के उसका मतलब अपने से निकाल सकें, है ना। तो ये देखो ये चीज़ बड़ा मज़ा आया था। और जब मेरी बारी आई थी ना, अब मैं भी लड़के की साइड से थी, तो मुझे भी वहाँ पे मतलब बड़े जो थे ना वो बोले कि तुम भी चली जाओ, तो मैं भी आ गई थी और मैंने भी ऐसे समधन भेंट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं फ़र्स्ट टाइम करी थी, पहले तो जाने के लिए हिचकिचा रही थी कि कैसे करूँगी, मुझे तो आता भी नहीं है। फिर मैं उन लोगों का देखती रही, देखती रही क्या क्या कर रहे हैं, then मैं भी ऊपर आई और सारा कुछ करी, वो लोग जैसे किए थे वैसी। बड़ा मज़ा आया था। मेरे टाइम वाला ज़रूर देखिएगा, ओके। और फुल वॉच ज़रूर करके जाइएगा क्योंकि आज दुल्हन का आना हो रहा है और हमारा जाना हो रहा है। <laughs> मतलब दुल्हन का आना हुआ और हमारा जाना हुआ, क्योंकि दुल्हन के आने के बाद शादी फिक्स हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। क्योंकि दुल्हन के आने के बाद शादी ख़त्म हो जाती है, सारे लोग मेहमान होते हैं वो सब अपने अपने घर जाते हैं, तो हमारा भी अब जाना होगा। और ओके, तो आप लोग फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा प्लीज़ फ्रेंड, फुल वॉच ज़रूर करें और लाइक कमेंट ज़रूर करें।
इसके बाद हो रहा था हमारा लंच और आज हम नई नवेली दुल्हन के साथ में खाना खा रहे थे, बहुत अच्छा लग रहा था। ये देखिए जो बीच में बैठी है ना, यही है दुल्हन <laughs> दुल्हन रानी, नई नवेली दुल्हन। ओके, तो देखिए मैं आपको चेहरा भी दिखा रही हूँ। वैसे इनका चेहरा लगभग एक हफ्ते तक ज़्यादातर लोग नहीं देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमेशा ऐसा ढकने का रिवाज होता है ना गांव में, तो हमेशा ढक के रहेंगी। जो लोग देखने जाएंगे ना उनको स्पेशली देखने को आएंगे, उन्हीं को उनका चेहरा दिखाया जाएगा और घर वाले तो देखेंगे ही। तो मैं आप सबको दिखा रही हूँ, देखो। <laughs> और काफ़ी अच्छी है हमारी भांजी न्यू वाली, बहुत अच्छी है वो भी। दूसरों जैसे दो है ना, और उनके जैसे ही है ये भी अच्छी है और बहुत ही अच्छी फैमिली है इनकी। बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे जाके, हमेशा याद रखूँगी इस वाले पल को, इस वाले मोमेंट को। सारे बहुत अच्छे मज़े किए थे हमने, बहुत ही अच्छा लगा था फ्रेंड्स। ये लास्ट वीडियो है यहाँ का और इसके बाद हम घर को चले जाएंगे। और यहाँ पे हम ऐसे बैठे थे ना, गप्पे मार रहे थे, सारे मेहमान लगभग चले ही गए थे, बस मैं बची थी। और बहुत टाइम तक हम ऐसे बैठे रहते थे, गप्पे मारते थे, बातें करते थे खूब सारा, और साथ में खाते पीते, सोना भी हम साथ में ही करते थे। एक दिन तो हुआ है इनके आए हुए, तो आज रात को हम साथ में ही सोएंगे। और अभी हस्बैंड नहीं आए हैं, जब बाराती गए थे ना तो वो वहीं पर रुक गए थे, मतलब जहाँ बाराती गए थे उसी गांव के पास में है, तो वो घर को चले गए थे बाबू को लेकर। और फिर उनको और भी कहीं जाना था, कोरबा जाना था, एक्चुअली कोरबा जाना था, सामान लाने थे, और वो लंबी स्टोरी है उधर की, छोड़ो, इसलिए वो नहीं आए। कल आएंगे, मतलब आज नाइट यहाँ हम बिताएंगे, then कल सुबह हम यहाँ से चले जाएंगे। तो ये देखिए, ये जो हमारी ये जो यहाँ साइड में बैठी हुई है ना, हमारी बहुत ही लाडली भांजी है, बहुत ही प्यारी बच्ची है ये, बहुत ही प्यारी यार, मैं बता नहीं सकती, इतनी इतनी अच्छी फैमिली है ना। और यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं। और सबसे अच्छी बात यहाँ का ये है तो ये वेजिटेरियन है, तो वेजिटेरियंस तो मुझे बहुत पसंद होते हैं। और सारे लोग अच्छे हैं, मेरे इतने सारे भांजा भांजी हैं ना यहाँ पे, सब लोग बहुत अच्छे हैं, भैया भी अच्छे हैं, दीदी भी अच्छी है। और ये देखिए हमारे यहाँ का लंच हो रहा था अगले दिन, यस नेक्स्ट डे लंच हो रही है। और तब ये तब का लंच है जब हस्बैंड आ गए थे। और इधर मैं बैठी थी और देखो यहाँ मिट्टू कितने प्यारे, दो मिट्टू थे, बहुत ही प्यारे प्यारे। देखो पैरट, मैं इनको बुला के खिलाना चाहती थी, पकड़ना चाहती थी, लेकिन आते नहीं थे। और इससे पहले भी दो पैरट इन लोगों ने पाल रखे थे, उनको कुछ कारण से कुछ एक्सीडेंट हो गया था, उसकी डेथ हो गई थी। बहुत अच्छे हैं यार, बहुत मस्त लगा मुझे, क्या बताऊँ। अरे जो छोटी बच्ची आप देख रहे हैं ना, वो इतनी स्मार्ट है, सारा बात करती है, बित्ते भर की नहीं है और सारा बात करना जानती है, सारी चीज़ें समझती है, सारा कुछ <laughs> कितना अच्छा। तो ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पे एंड करूँगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक कमेंट और शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching. आप सभी को मिलते हैं नई वीडियो पे। आप सभी को जय श्री कृष्णा एवरीवन, बाय।